हेलो दोस्तों कैसे आप सबी उमीद करता हूँ अच्छे होंगे मज़े में होंगे मैं सोबित कुमार चोधरी फिर से आपका वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल अकाउंट्स हवेली पर दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ करना चाहते हैं तो मैं आपको बता चुका हूँ आप हमारी अप्लिकेशन किसी पर्टिकुलर तोपिक पर अगर आपको चाहिए जैसे केवल पार्टनर से क्लासिस चीए वो पैकेज आपको मिल जाएगा आपको मंतली सब्सक्रिप्शन चीए है वो मिल जाएगा आपको yearly सब्सक्रिप्शन चीए है वो मिल जाएगा केवल आपको cash flow की classes चीए है वो आपको वाँ पर मिल जाएगी साथ में doubt session भी मिलेगा support system भी मिलेगा live supporting हम आपको करेंगे और आपको help करते रहेंगे update कराते रहेंगे आपके exam होने तक तो जैसी भी आपकी need है जैसी भी आपके आशकता उसके हिसाब से आप हमारी application पर जाका पड़ सकते हैं however हम YouTube पर तो आप लोगों के लिए question लेकर ही आते है 10 years के और NCRT के ये भी enough है लेकिन अगर आप 80 out of 80 है 100 out of 100 की तरफ अगर आपको लाने हैं वैसे मैं ये भी कह सकता हूं कि 100 out of 100 के लिए भी आप हम से जूट सकते हैं क्योंकि एक्जामनर जो आएगा वो क्या question पूस्ता है या किस तरीके के question practical में पूछे जा सकते हैं उसकी help के लिए भी मैं आपको बाद में वीडियो प्रोवाइड करूँगा तो देखते हैं question में कि क्या question हम से मांग रहा है क्या requirement है या क्या detail question में हमें given है तो कहता है a business has earned average profit of 1 lakh during the last few years find out the value of goodwill by capitalization method given that the assets of the business are 10 lakh and its external liabilities are 1 lakh 80,000 the normal rate of return is 10% question अभी simple science reality का question है मेरे बच्चा किस से बोल रहा है question goodwill को करने के लिए question कह रहा है आप हमें goodwill निकाल के दिखाईए capitalization method से साथ में इसके बाद question सांत हो जाता है ये question ने नहीं बताया कि आपको कैसे निकालना capitalization of normal profit करना है capitalization of super profit करना है तो सर सूपर profit के regarding को detail भी given नहीं है तो simple सी बात है question बना capitalization of normal profit का या नी capitalization of normal profit से हमें question करना आप जानते हैं दो तरीके से capitalization के सवाल हम goodwill के निकालते हैं एक तरीका एक method होता है हमारा capitalization of normal profit दूसरा method होता है capitalization of super profit प्रायर में मैं वो वीडियो बना के आया हूँ आज है capitalization method का तो मैं capitalization method का link यहां description में आपको provide करा दूँगा साथ में मैंने playlist भी बना रहा किया playlist पे जाकर concept भी अलग देख सकते हैं goodwill का concept अलग देख सकते हैं past 10 years के goodwill के question अलग देख सकते हैं ऐसे ही partnership के question अलग देख सकते हैं partnership के 10 year के कौन-कौन से question आये हैं वो अलग देख सकते हैं तो मेरे बचा सब कुछ हमने synchronize किया हुआ है आपके लिए बहुत अच्छे तरीके से हम plan करके चल रहे हैं guarantee के साथ कह सकते हैं आपके बहुत अच्छे number आने वाले हैं बस आप जुड़े रहे हैं तो चलिए बेटा start करते हैं अपना ये वाला question चले बेटा start करते हैं आसानी से एक बार फिर से आप question को read कर लीजिए ताकि आपको कोई भी problem ना आए निसाते हैं तो answer करते हैं हम इस question का NCRT का question है अपने आपसे कुछ draft करके नहीं बतारहे हैं आपको आप अपने पास से नहीं बता सकते हैं बिल्कुल बता सकता हूं मेरे बच्चा मैं अपने पास से बता सकता हूं लेकिन 10 years की हम practice कर रहे हैं तो अभी वोगी 10 years की बात कर ले तो कोशन में क्या बोल रहा था मेरे बच्चा सबसे पहले हम निकाल लेते हैं क्या निकालने बताईए आप लोग कमेंट करके मुझे बताओ सबसे पहले हमें क्या निकाल लेना चाहिए कोशन में सर कैपिटल एंप्लोईट कैसे निकलेगा मैं डेटेल देख लेता हूं डेट लेक की टोटल एसेट्स माइनस आउटसाइड लाइबिलिटी एक लाख असी हजार की हैं तो इस तरीके से माइनस करने के बाद 8 लेक 20 थाउजेंड का कैपिटल एमपलोईड आता है बेटा भूल मत जाना टोटल एसेट्स में क्या क्या नहीं लेते हैं fictitious assets नहीं लेते हैं साथ में non trade investment नहीं लेते हैं और goodwill याणि कोई परानी old goodwill balance rate में बहले से हैं तो वो नहीं लेते हैं कैपिटल एमपबोईड की calculation करने में उसको goodwill के point of view से या capital employedא निकालने के point of view से हम उसको consider नहीं करते हैं दूसरा तरीका ये जो हमने capital employee निकाला है इसके help से हम क्या निकाल सकते है normal profit क्या इसकी help से हमे normal profit निकालना चाहिए क्या caution में normal profit निकालने की need है यहां बता रहा हूँ सबसे important बात मेरे बच्चा जो बच्चा गलती कर देता है normal profit निकालने की जरुरत बिलकुल भी नहीं है हमें normal profit नहीं निकालना है मेरे बच्चा बिलकुल नहीं निकालना है यह वो चीज है जो मेरे बच्चा गलती कर देता है और एक method को दूसरे method में mix कर देता है यह बड़ा danger point है आपके लिए capital employee निकालने के बाद normal profit की तो यहां जरुरत ही नहीं होती capital employee की जरुरत पड़ती है हमें और net worth की जरुरत पड़ती है और दोनों को compare करके ही हम क्या निकालते हैं goodwill निकालते हैं net worth निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा sir हमें capitalize value निकालनी पड़ती है किसकी capitalize value निकालनी पड़ती है capitalize value of average profit तो जल्दी से निकालो second point में capitalize value average profit की capitalize value हमें निकालनी है मेरे बच्चा देखकर बताएं जल्दी से कितना दे रखा है average profit question में कितना given है मेरे बच्चा average profit given है 1 lakh का तो क्या formula होता था profit upon rate of return जो 10 दे रखा है rate of return into 100 जिससे क्या निकल के आया मेरा capitalize value निकल के आई कितने की 10 lakh rupees की capitalize value capital employed या मेरी net worth या मेरी net assets मैंने सबसे पहले निकाली उसको निकालने के बाद में normal profit निकालने की जुरत बिल्कुल भी नहीं है इस net worth से क्योंकि normal profit का करूँगा क्या मुझे actual profit से comparison करना है इसका comparison नहीं करना super profit निकालना ही नहीं है तो ये वाली बात मेरे लिए बेकार हो जाती है तो इस चीज को दिमाग में set कर लें कि capital employed निकालने के बाद में हम क्या कर देंगे हम निकालेंगे capitalize value of average profit जैसे capitalize value of average profit हमारी निकल जाएगी मेरे बच्चा तुरंट से ही हम formula लगा देंगे goodwill का in that case goodwill का क्या formula होता है मेरे बच्चा क्या कहता है goodwill का formula goodwill का formula बोलता है जो आपकी capitalized value आई है उसमें से आप minus कर देंगे capital employed को क्या कर देंगे आप क्या कर देंगे मेरे बच्चा capital employed को वहां से आप minus कर देंगे जरा बताओ देखकर कितने की capitalized value है 10 lakh minus करो जरा capitalized value के बाद कितने का capital employed है 8 lakh 20,000 तो कितना बच्चा मेरे बच्चा minus करने के बाद 1,20,000 कितना बच्चा 1,20,000 तो ये क्या आ गया हमारा ये निकल के आ गई हमारी goodwill और ये goodwill हमारी किस से निकली है मेरे बच्चा जल्दी से बताओ ये हमारी goodwill किस से निकली है ये निकली है capitalization of normal profit से बड़ा simple सा method है ये और बड़ा आसान है इस से goodwill की calculation करना ठीक है सर 10 lakh में से 8 lakh 20,000 घटाएंगे 1 lakh 20,000 नहीं बचेगा अरे एक 80 बचेगा बिलकुल सही का आपने 1 lakh 80,000 बचेगा कोई बात नहीं ये गणित की class नहीं है ये mathematics की class नहीं है ठीक है तो सर क्या हम paper में गलती कर दें math की class नहीं ना बच्चा क्योंकि आप math भी पढ़ रहे हैं लगे हाथ तो आप से गलती की उमीद नहीं है मैं कर सकता हूँ मेरी गलती माफ है क्योंकि मैंने exam पास कर लिया आपकी गलती माफ नहीं है ठीक है एक दूसरी बात कि उस बच्चों का मेरे पास message आया है और वो पूछते हैं कि sir 10 years के question करके क्या फाइदा तो मेरे बच्चा फाइदा ये है कि मेरे हिसाब से 30, 40 या 50 परसेंट तक पेपर related होता है या related concept का होता है तो पिछले सालों में क्या आया है उसको करना बहुत जरूरी होता है और साथ में मैं आपकी problem का solution दे रहा हूँ कि आप ऐसा मत कीजिए आप जो खरीदते हैं market में जाते हैं आप क्या क्या लेकर आते हैं आप sold paper लेकर आते हैं 10 years करीदते हैं तो मैं यहाँ आपको question का answer करा रहा हूँ तो आपको उसकी need नहीं है आप क्या करिए concept को भी बनाईए या 10 years की पी बनाईए उसमें concept वाई सारे question को एक साथ systematically तरीके से कर लीजी paper के time पर उसका revision करें वो more than enough हो जाएगा आप लोगों के लिए अच्छे number लाने के लिए तो यानि कि यहाँ से अगर आप if you are not able to कि आप purchase कर पाएं मेरे बच्चा आप 10 years purchase नहीं कर सकते तो it's better आप फ्री में हमारी class देखें फ्री में 10 years की वीडियो देखें और आसा नहीं से उसको कर लें इसलिए मैं provide करा रहा हूं यह especially हमारी class मैं उन बच्चे को dedicate करता हूं जो बच्चे able नहीं है या जो नहीं पढ़ पाते हैं या इस्कूल में उनका इतना ची समझ में नहीं आता है financially इतने वो perfect नहीं है तो फ्री में classes हैं आप यहां से आईए फ्री में पढ़िए आपको केवल पढ़ने की जरुरत है बागी कुछ करने की जरुरत नहीं है साथ में अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ में ये घंटे वाला निसान जरूर दबाएं और घर रहें सुरक्सित रहें जैहिंद भारत माता कीज़े